नमस्कार दोस्तों, क्लास सेवन की इस आईटी फाउंडेशन की सिरीज में आप सभी का मैं महें शोलंडे हरदिक स्वागत करता हूँ सेकेंड चाप्टर अभी सुरू है, फ्रेक्शन्स अब जो नेक्स्ट पॉइंट है, इस चाप्टर में वो है इक्वैलेंट फ्रेक्शन्स तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को अनौरत है कि चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें और बेल आइक करें जिससे के आपको आने वाली वीडियो को नोटिपिकेशन मिल जाएं अब नेक्स्ट जो यह पॉइंट है, इक्वैलेंट फ्रेक्शन्स इक्वैलेंट, मतलब इस नाम में ही पता हमें चलता है कि इक्वल मतलब इक्वैलेंट, तो जिन फ्रेक्शन्स की वैल्ली इक्वैल है उन्हें हम इक्वैलेंट फ्रेक्शन्स कहते हैं अब यह फ्रेक्शन हमें मिलते कैसे हैं, देखिए गिवन फ्रेक्शन, जो फ्रेक्शन दिया गया है Suppose यहाँ पर 2 by 3 दिया गया है यह fraction and various fractions obtained by multiplying or dividing its numerator and denominator both by the same non-zero number ऐसे और fractions जो हमें मिलते हैं कि इन दोनों को numerator और denominator को non-zero number से non-zero इसका मतलब कि जो number 0 ना हो ऐसा 0 चोड़के किसी भी number से दोनों को same number से multiply करने के बाद जो भी हमें fraction मिलता है वो fraction और दिया गया है यह fraction यह दोनों fraction equivalent होते हैं उनकी value equal होती है Suppose हम इन दो numbers को 5 से multiply करेंगे भी तो 5 टूजा यहाँ पर होगा 10, 5 तो रिजा 15 10 by 15 और 2 by 3 तो हम यहाँ पर ऐसे लिख सकते हैं कि 2 by 3 is equal to 10 by 15 2 को भी 5 से multiply होआ है 3 को भी 5 से multiply होआ है तो जो भी fraction हमें मिला है वो और जो पहले fraction था यह दोनो equivalent fractions हैं अभी हम यहाँ पर कुछ और examples equivalent fractions के ले सकते हैं जैसे कि 4 by 5 4 by 5 numerator और denominator दोनों को Suppose हमने 2 से multiply कर लिया तो 4 to the 8 और 5 to the 10 तो 8 by 10 और 4 by 5 तो यहाँ पर हम लेख सकते हैं कि 4 by 5 is equal to 8 by 10 4 to the 8, 5 to the 10 अब same number से multiply भी कर सकते हैं और divide भी कर सकते हैं तो अब same number से हमें divide करना है Suppose 10 by 15 तो 10 by 15 10 और 15 दोनों को 5 से divide हो सकता है तो हमें दोनों को 5 से divide करने के बाद 5 to the 10 5 to the 15 तो 2 by 3 हमें यहाँ पर मिल जाएगा तो जिसे हमने यहाँ पर 2 by 3 लिया है वही 10 by 15 का हमें answer मिल जाएगा तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि 10 by 15 is equal to 2 by 3 अब वैसे ही देखिए 4 और 5 इन दो नूम्बर्स को अगर हमने 3 से multiply कर लिया तो 3, 4 जा 12, 3, 5 जा 15 तो 4 by 5, 8 by 10, 12 by 15 यह तीनों भी numbers equivalent fraction कहलाएंगे तो इनमें और एक property देखिए क्या हो सकता है कि यह अगर दो हमने fractions ले लिये तो यहाँ पर अगर हम cross multiply करेंगे देखिए 4 into 10 तो यहाँ पर होगा 40 और 8 into 5, 8 फाइजा 40 तो यहाँ पर cross multiply करने के बाद equivalent fraction में हमें दोनों भी number जो हैं वो से मिलते हैं तो suppose अगर a by b is equal to c by d है यह दो fractions equivalent fractions हैं तो हमें a का multiplication d के साथ a into d करना है तो equal to मिल जाएगा हमें b into c तो a into d is equal to b into c ऐसा हम इसे लिख सकते हैं अब और एक property है कि suppose 4 को हमने 5 से divide कर लिया तो 5 से 4 को divide नहीं होता तो यहाँ पर 0 लेकर हमें point देना है और यहाँ पर 0 लेना है तो यहाँ पर होगा 40 divided by 5 40 को हमने 5 से divide कर लिया तो 5, 8 is a 40 तो 0.8 आता है 8 को 10 से divide करो 10 के table में 8 नहीं आता है तो हमें 0 लेकर point देना है और इसके आगे एक 0 लेना है और फिर divide करना है 108 जा 80 तो 0.8, 0.8 दोनों के हमें value जो है वो same मिलती है, तो इसलिए इनकी value same होती है, तो equivalent fractions ये कहलाते है अब next जो point है, वो है like fractions, like fractions क्या होते हैं देखे, the fractions with same denominators are called like fractions, जैसे कि हमने suppose 3 by 20 5 by 20 7 by 20, तो इन सभी का denominator same है, तो उन्हें हम कहते हैं like fractions, अब जो like fraction होते हैं, उनमे हमें addition या subtraction अगर करना है, तो denominator same as it is रखना है और numerator की addition या subtraction करना है, कि जैसे suppose 3 by 20 plus 7 by 20 अगर हमें करना है, तो denominator like fraction का same रखना है, यहाँ पे 20 और 3 plus 7 इन दोनों की addition numerator में हमें करना है, तो 3 plus 7 10 by 20, और फिर दोनों को हमने 10 से dial कर लिया, तो यहाँ पे 10 1 जा 10, 10 2 जा 20, 1 by 2 हमें answer मिल जाएगा तो इसके बाद है, unlike fractions, unlike fractions का होते हैं with different denominators, जिन भी fractions का denominator different है, suppose हमने 3 by 4 यह एक fraction ले लिया, और suppose 1 by 6 लिया, तब इनका जो denominator है वो different है, तो इन्हें हम कहते है, different, sorry unlike fractions, अब जो unlike fraction होते हैं, उनको हमें like fraction में दोनों को भी conversion करना आता है, तो कैसे करना है, देखिए conversion of unlike fractions to like fractions, अब 3 by 4 और 5 by 6, अगर दो fractions हैं, तो हमें denominator का LCM लेना है, LCM of denominators, तो दोनो denominator का LCM लेना है, LCM मतलब list common multiple, इसका मतलब कि दोनो numbers के table में multiple में, table में आने वाला सबसे smallest list number, तो अगर यह find करना है, तो 6 का table बोलते जाएं और जो भी number आते जाएंगे, उनमें 4 से divide होता है, क्या वो चेक करना है, 6 होंदा 6 6 को 4 से divide नहीं होता, तो 6 तूजा 12, 4 तूजा 12 तो 4 से और 6 से दोनों से 12 को divide होता है, और यही smallest number है जो इन दोनों से divide होगा, तो अभी हमें यहाँ पे 3 by 4 का भी denominator 12, और 5 by 6 का भी denominator 12 लेना है, तो 4 को हमें 3 से multiply करिए 4 तूजा 12, तो 3 तूजा 9, और 6 तूजा 12, तो 6 का जो numerator है, उसे भी हमें 2 से multiply करना है, 5 तूजा 10, जैसे के हमने यहाँ पे देखी, 2 से multiply करेंगे, तो यह मिलेगा, और यहाँ पे इन दोनों को 3 3 से multiply करने पड़ेगा, तो यह मिलेगा, अब इसका equivalent fraction यह है, और इसका भी equivalent fraction यह है, फिर हमें जो unlike fractions मिले थे, उनको हमने like fraction में यहाँ पे convert कर लिया है next point जो है, वो है comparison of fractions, अब comparison of fractions में क्या होता देखे, अगर दो fraction में हमें कौन सा greater और कौन सा smaller है, यह find करना है, तो उनका comparison हो गया, तो if denominators are same, मतलब first condition है, कि अगर denominator दो fractions के same है, या दो या दो से जाता तब हमें, उनका comparison कैसे करना है, कि suppose यहाँ पे मैं दो fraction यहाँ पे लिता हूँ suppose 1 by 15 और 2 by 15 तो अगर denominator same है, और दोनों भी positive हैं तो जिसका numerator greater होता है वो number greater होता है तो अब देखें, 1 by 15 और 2 by 15 में 2 by 15 greater होगा, अब 2 by 15 से greater 3 by 15 होगा 3 by 15 से greater 4 by 15 होगा तो ऐसे हमें 5 by 15 6 by 15 greater number जो हैं, वो मिलते जाएंगे, अब जब सभी numbers positive हैं तब जिसका numerator greater वो greater हो गया, अब जब सभी का sign जो है negative होआ तो negative sign में क्या होता है, दीखें, number line पे हमने देखा है कि अगर यहाँ पे 0 है, minus 1, minus 2, minus 3 तो इन्ही number से हम पता करेंगे यहाँ पे कि जब negative sign होता है तब जो number greater होगा, वो smaller होते जाता है दीखें कैसे कि suppose 2 और 3 हमने ले लिया 1 और 2, 1 और 2 में देखेंगे 1 और 2 में 2 greater है तो right side का जो number होता है वो left side number से greater होता है तो 2, 1 से greater है 1, 0 से greater है, 0, minus 1 से और minus 1, minus 2 से greater है तो minus 2 से greater minus 1 है लेकिन 2, 1 से greater है दीखें, 2 is greater than 1 अब क्या होता है कि अगर दोनों को हमने minus से multiply कर लिया तो minus 1 और minus 2 तो अब यहाँ पर 1 smaller था दोनों को हमने minus कर लिया तो ये 1 जो है, वो minus 1 greater हो गया तो अगर इनको हमने है सभी को minus से multiply कर लिया तो minus 1 by 15 minus 2 by 15, minus 3 by 15 minus 4 by 15 minus 5 by 15 तो ये जो सबसे smallest number था, वो सबसे greatest होगा और फिर ये smaller होगा इस से, फिर इस से ये smaller होगा, यहाँ से ये smaller होगा फिर जो number हो smaller होते जाएंगे अब है if numerator are same अगर numerator same है, सबसे हमने ले लिया numerator 10, 10 by 1 10 by 2 10 by 3, 10 by 4 10 by 5 अगर numerator सभी के same है, तो यहाँ पर 10 by 1 उतलब 10 होता है, अब 10 by 2 का मतलब होगा 2, 5 जा 10, तो 5 होगा 10 by 3 मतलब 3.3 ऐसे number आएगा तो, जैसे जैसे denominator greater होता जाएगा जैसे जैसे denominator greater होता जाएगा वैसे वैसे number smaller होता जाएगा तो जब numerator में मतलब, numerator दोनों के equal होँ, तो जिसका denominator smaller है, वो number greater होगा, मतलब उल्टा होता है, अगर denominator सेम है, तो जिसका number numerator greater, वो number greater लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है अगर numerator सेम है और denominator smaller है तो वो number greater होता है तो 10 by 1 is greater than 10 by 2 10 by 2 is greater than 10 by 3 10 by 3 is greater than यहाँ पर 10 by 4 और 10 by 4 is greater than 10 by 5 और सेम ऐसे ही अगर हम इन सभी को मैनस से मल्टिप्लाइ करेंगे तो यहाँ पर साइन जो है, वो चेंज हो जाएगा तो इस वीडियो में इतना है दोस्तों, दो condition हमने comparison के देखे हैं, fractions के अब third जो condition है if numerators and denominators are not same मतलब ऐसे number जिन में numerator में भी equal नहीं है और denominator में भी numbers equal नहीं है तब हम यहाँ पर 3 condition से अलग-अलग हमें मतलब comparison करने आता है तो वो हम next वीडियो में देखेंगे अभी